विदे वीदूर कताता है यूटुकर फै II यूटूब फैमली डिशिस ऑन्तोर होश्ट्प होश्प आपका धूस्थ bak वीडी youtube बनाने बनाब आगे दिल्ली कपी टूर के बारे बनाने हैं शुके सामने त्रीटमेंट्न है क्योंकि मेरा पिछले मेने का तूर रह गया था इस मेने जुन का जो टूर उसमें जो ट्रीपमेंट्स होंगे दिली के उनके आपके शूर करूंगा कि मैं पार कुछ अपन्वाइडी एडवांस में आते हैं तो पूसली जैसे आप लोग भी हैं तो मेरे यूटूब चानल दे होते हैं तो हैर ट्रीट्मेंट में कितना अच्छा कुपिंग हजामा काम करता है या कुछ और अजर प्रॉबलम साथ है तो यह आपके सामने में शू करूंगा हूँ नाम बताएं मेरे नाम अनस अनस कांसे बलॉंग करते हैं गाज यवास से दो महीने पहले आपको क्या पर तो आपने सेशन लिया था लास तो एक सेशन के अंदर यू कैन सी कि मूसली इनका बाल अभी दो महीने में जितना गृत कर सकता यह तो आपके सामने क्लियर है बट इनका बाल बहुत जादा जहड़ रहा था जहड़ने के साथ क्या होता है ग्रोथ भी प्रॉपर नहीं होती एज यू नू बट अब इनकी ग्रोथ काफे बेटर हो रही है वो खास दूर पर जिसे भी बीच बैक का बता रहा है तो इनका जो क्राव नहीं रहा था वो ज पर लगाया थे जहां पर आपके बाल एफेक्ट हुए तो राइट इसी एडिये पर अगर मैंने आपका लगाया तो बिलड सरकुरूशन इंप्रूब होने के साथ ही आपकी ग्रोथ बैटर होई रही जिसी चीज को कंटीनियों करके हम लोग एक नेक्स लवी ट्रीटमेंट चलता है जी आपका नाम बता है कहां से ब्लॉंग करते हैं आप लोग राजस्तान से अब दिल नी आए तो आपको लाइक हिजावा ठीटमेंट के बार में कहां से पर चला यह मैंने यूटूब और इंस्टाग्राम कर देखा ठीक है देखा तो अपने क्या देखा तो आपक अबकिन तर्फ टेएस से मचाशन आप यह जो हैं मत्या फिर सपेंट हैंगी है तो सेशन करें ना मेरे एक्सपिरेंस एराग की जो बाल है यह किना में यहां कि अने लगे हैं और यहां नशे खुल चुकी एकड़ आपको माइन में को रिलक्सेशन लगा नीन में कुछ बैटनेस लगी यह कुछ और नीन ठीक आने लगी है पहले से बाली है फैड़ेच होता था पहले जो जो आपनी इस्टागरम यूट्यूब पर पहले देखा कि हां यार ब्लेड होता है या कट लगता है खून निकलता है तो यह देखने के बाद और एक्स्पिरेंस लेने के बाद आपको क्या फिल आउट हुआ हुआ है कोई साइड इफेक्ट हो अगे नहीं है नहीं है जो अगे लिए लेखा है यू कैंसी अब मैं इसको हटाने के बाद जो उनका टॉक्सिक लेवल आता है जो घंदा खून निकलने के बात करते हैं उसके बेसिस भी ही जो घंदी सेगनीशन होता है यह लेवल 5 है यह लेवल 4 है और यह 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 उनका अल ओवर एरिया के हिसाब से जितना टॉक्सिक अधा रहा था उस पर जब कभ अपलाए करा तो यह आपके सामने उनके टॉक्सिटी आई आए यह इसी चीज को हम डिटॉक्सिफाय या हिजामा करें है तो यह जीज हमारे हैर फॉल के लिए कि प्रॉपर अगर हमारा बालों को बिलर और नुट्रिशन नहीं मिलता तो इसकी ग्रोथ बराबाद नहीं हो पाती इसी चीज को रपेर करने के लिए ट्रीटमेंट करने के लिए हम लोग हिजामा करते हैं ज्योंकि बिलर सर्कुलिशन को इम्रूफ करता है साथ में डी इस्पीरिंस किया वह बताना चाहो इजामा सही है क्या नाम है अभी इजामा कराने से इसके सर्की जो है नसे खुल जाती है और बैटर फी लगता है माइं रिलक्सेशन मुद्ट लगता है ना और हेर की बात हेर के ट्रीटमेंट्स के लिए तो वैसे बेनेफिशिल है ही पढ़ से बिलोंग करते हैं पंजाब साप दिल्ली आएं ठीक है आप क्या परिशानी हो रही है मेरे बाल नहीं आ रहे हैं बाल नहीं आ रहे हैं कितने टाइम से नहीं आ रहे हैं तक्रीवर दो साल से आपका दो साल पहले क्या दिक्कत हुई थी जब आपका बाल बहुत घना हुआ करता था है ना घना होने के साथ क्या परिशानी हुए आपको इसा क्या लगा कि जिसके लॉस हो रहा था लॉस हो रहा तो दो साल के अंदर आपको जब यह लगा कि हाँ चलो मेरी बालों के परिशानी अब शुरू हो गई है जो उससे पहले नहीं थी उससे पहले आपका अच्छा खासा बाल तो इसमें आपने कोई ट्रीटमेंट बगर लिया यह खुछ से कुछ आ ना मता सकते हैं तो किसी बंद नायूर में रिकोल दिया था ओके ठीक है उसके बाद जब आपको असर होना बंद हो गया तो आपके माइड में हिजामा कहां से आया है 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 हिजामा असल में चे-शाथ महीने से मैं देख रहा हूं और हिजामा मुझे पसंद भी है मैं मदीने है तो आपकी वीडियो से देखें कि आप हिजामा करते हैं है है के लिए तो मैं आपके लिए कंडिशन है जिसा आप साप देख रहे हों की उपर कि इनकी बाल काफी अच्छा है बट मिड ऑफ द एरिया जो है वो इंजर्ड है इसमें कहीं ने कहीं बाल बहुत पतला है और तरीकी से ग्रूथ नहीं है होती ही तो घना बन दिखता हो यहीं इनका इंजर्ड एरिया इसी चीज़ को रपैर करने के लिए ब्लड सर्कूलिशन इंप्रूफ करने के लिए ग्रूथ अच्छा करने के लिए हम इन पर हिजामा करना है अब क्लाइंट के उपर मैंने कब होता है ब्लड सर्कूलिशन होता है उससरे से हेर की हल्थ होती है यह एक ऐसा जज्जमेंट होता है कि यह पता करने के लिए महाँ पर हिजामा से गंदा खून है या नहीं और है तो लेवल फूर का है जिस वजह से इनके परिशानी थी तो अब इस चीज़ को हम डिटॉक्स के हमारे ख Almost areす o Cart भी और दोटा आरिफ को नहीं को नहीं मिल पा तो उसकी वजह से बॉक्र की समस्या पैदा होती जिस में घ्र फौर् तहुल जादा होता है ग्रॉथ प्रॉपर नहीं यह चीज़ करा जाता है जो कि फूचर में आखे हमारी ब्रस इस और से ब्रूफ करता है बनाता है और हमारे हेरफोर्ड को बंद करने के साथ भी ग्रोथ पैदा करता है जी आल लेड़ी आपका हिजामा अभी हुआ एक सेशन हुआ जिसमें आपका काफी जादा गंदा खून निकला तो आपको इस चीज के लिए एक्सपीरियंस केस है आपका अच्छा लग रहा हलक मै ङुआ अपका हैके रहा है कोई परिषानी लग यद democrat ता आपको नोग करते है किया बेर मैंदा लग गोंषानी ही घ्र धिरो पार्यूंध में में निक् outline निक विक घ्प घ्रवां निक ड्र निक करेदें क्लिक भूमरय थे लूसे और हैं कोती। हम स्य कूर्फे इन वाइ किसी का हेलफ और बहुत जाद है किसी गृफ प्रॉब्लम है तो इस महीन का कपेंट कर आना है तो नेक्स महीने जब मैं दिल्ली आऊंगा मैं 5 जुलाई को आने वाला हूँ और जितनी भी लोग इंट्रेस्टेटेट में करने के लिए हिजामा लेने लेने के लिए फौर हैर तो मुसली मैं अपना नमर डिस्क्रिप्शन आपके सामने लिख दूंगा वह साथ हो मुझे वाटसब कर सकते हैं उसी नमर पर और अपनी अपॉंट्मेंट एडवांस से बुक करा सकते हैं तो इसी तरह से जो भी ट्रीप्मेंट्स आपके लिए हम लोग कर सकते हैं दिल्ली म वो मैं एडवांस अपॉंट्मेंट लेके दिल्ली में आपको कपिंग फेरपी ट्रीट्मेंट दे रहाएं थैंक्यू